हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, बिल्कुल रस से भरा हुआ, बिल्कुल स्पंजी gulab jamun की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बिल्कुल परफेक्ट gulab jamun बनते हैं। जब आप इसे ट्राई करेंगे ना तो आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि इसे आपने घर में बनाया है। आप देख सकते हैं कि इतना सारा जूस भरा हुआ है इसके अंदर। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो gulab jamun बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप के लगभग में मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है और डेयरी वाइटनर मिल्क पाउडर लिया है मैंने, और डेढ़ कप के लगभग में है, यानी कि डेढ़ सौ ग्राम के लगभग में। तो आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से आप सारी चीज़ें माप कर लीजिएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच के लगभग में घी, यानी कि दो बड़े चम्मच आपको इसमें घी डालना है। और मैंने यहाँ पर मेल्टेड घी का इस्तेमाल नहीं किया है। यदि आप मेल्टेड घी का इस्तेमाल करेंगे तो तीन चम्मच डाल सकते हैं। इसी के साथ मैंने आधा कप मिल्क डाल दिया है, यानी कि दूध। इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और आप देख सकते हैं मैंने इसको मिक्स कर दिया और इसमें लम्स बिल्कुल नहीं है। तो अभी हम चलते हैं गैस की तरफ और इसे हमें लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक ये मावा की तरह ना बन जाए। तो इसे लगातार चलाते रहिएगा क्योंकि मिल्क पाउडर बहुत ही जल्दी चिपकने लगता है बर्तन में। तो इसको इसी तरीके से हमें लगातार चलाते रहना है दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट में इस तरीके से पैन को छोड़ने लग जाएगा और बिल्कुल मावा की तरह बन जाएगा। जब इस तरीके से बन जाए इसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसके बाद हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसको हम पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा इसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें मिलाएंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है इतने में हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चीनी लिया है। जितना मैंने मिल्क पाउडर लिया उतना ही मैंने चीनी का भी इस्तेमाल किया है। और इसमें हम डेढ़ कप पानी डाल देंगे। जितना चीनी लेना है उतना ही हमें पानी लेना है क्योंकि इसकी चाशनी हमें पतली चाहिए होगी। इसी के साथ हम इसमें दो पिंच इलायची का पाउडर डालेंगे और बीस से पच्चीस केसर के धागे डालेंगे। इससे फ्लेवर भी अच्छा आता है और कलर भी अच्छा आता है चाशनी में। इसके बाद इसको हमें तब तक पकाना है जब तक कि चीनी अच्छे से घुल ना जाए। जब चीनी अच्छे से घुल जाएगी इसके बाद हम इसको एक मिनट और पका लेंगे। इतने में हमारी चाशनी तैयार हो जाएगी। तो चीनी घुलने के बाद मैंने इसे एक मिनट तक और पका लिया। आप देख सकते हैं चाशनी तैयार है। ये हल्की चिपचिपी है हनी की तरह। तो gulab jamun के लिए हमें इसी तरीके का चाशनी चाहिए। तो चाशनी हमारी तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको हम ढक कर साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो मावा भी हमारा ठंडा हो गया है। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ, इतना ठंडा हुआ जिससे कि इसको अपने हाथों से हम अच्छे से छू सकें। और अब हम मावा को करीब एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से मिक्स करेंगे, जैसे हम आटा गूंदते हैं, ताकि इसमें किसी भी तरह की कोई भी गुठलियाँ ना हो। इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, नहीं तो gulab jamun हमारे क्रैक फ्री नहीं बनेंगे। तो मैंने इसको एक से डेढ़ मिनट तक मिला लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मैदा। तो मैं इसमें टू टेबल स्पून मैदा डाल रही हूँ। आप इसमें दो बड़े चम्मच मैदा डाल सकते हैं। और मैदे को हमें मावे में अच्छे से मिक्स कर देना और इसका हमें सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेना है। यदि आपका डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो आप इसमें आधा चम्मच और मैदा मिला सकते हैं, लेकिन मैदा हमें बहुत ज़्यादा नहीं मिलाना होता है, बस इसमें हमें बाइंडिंग लाने के लिए मैदा मिलाना होता है। तो इसको हमें आटे की तरह अच्छे से गूंदना और बिल्कुल मुलायम सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेना है gulab jamun के लिए।
और आप देख सकते हैं मैंने इसे एक से डेढ़ मिनट तक मिलाया है और बिल्कुल सॉफ्ट सा डो लगकर तैयार है। तो इसी तरीके का हमें डो लगाना है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बेकिंग सोडा। आप इसमें बेकिंग पाउडर भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर आधा छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डाल दिया है। इसमें हम आधा चम्मच पानी डाल देंगे ताकि बेकिंग सोडा एक्टिवेट हो जाए। इसके बाद हम इसको डो में अच्छे से मिला देंगे। इसे हमें एक से डेढ़ मिनट तक और मिलाना है। बिल्कुल स्मूथ सा डो बनाना है इसका हमें। तो मैंने एक से एक से डेढ़ मिनट तक और मिला लिया और देख सकते हैं बिल्कुल चिकना सा, बिल्कुल सॉफ्ट सा gulab jamun के लिए डो लगकर तैयार है। तो इसी तरीके का हमें डो लगाना है। अब बारी आती है gulab jamun की शेप देने की। तो gulab jamun को शेप देने के लिए मैंने यहाँ पर टीस्पून का इस्तेमाल किया है और इसी से माप कर मैं सारा gulab jamun बनाऊँगी। ऐसा करने से ना सारे gulab jamun बिल्कुल सेम साइज़ के बनेंगे, बड़े छोटे नहीं बनेंगे। तो आप कोई भी छोटा चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि सारे gulab jamun बिल्कुल एक ही साइज़ के बने। और gulab jamun हमें बिल्कुल क्रैक फ्री बनाना है, बिल्कुल चिकने चिकने बॉल्स बनाकर तैयार करना है, इसमें बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं होना चाहिए। यदि इसमें थोड़ा बहुत भी क्रैक रहा ना तो ये क्रैक्स ऑयल में जाते ही बड़े हो जाएंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल चिकना है, इसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं है और मैंने इसे हल्के हाथों से चिकना किया है। तो बाकी के सारे gulab jamun हम सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए सारे gulab jamun मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। अब बारी आती है इसे फ्राई करने की। तो चलते हैं गैस की तरफ। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया, आप चाहे तो तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो घी या तेल जो भी आप लें इसे हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर गर्म करना है और इसमें हमें gulab jamun हल्का गर्म तेल में ही डालना है, जैसा कि मैं डाल रही हूँ। आप देख सकते हैं इसमें हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। तो इतना ही गर्म हमें तेल या घी चाहिए। और gulab jamun को हमें डायरेक्ट टच नहीं करना है, इसको हमें कढ़ाई को इस तरीके से हल्का हल्का सा रोटेट करना है। ऐसा करने से ना इक्वल सा कलर आएगा सारे gulab jamun में। इसको इसी तरीके से हमें रोटेट करना है और लो फ्लेम पर इसे हमें फ्राई करना है। करीब दो से तीन मिनट के बाद आप देख सकते हैं इस तरीके से कलर आ गया है। इसको हमें इसी तरीके से रोटेट करते रहना है और इस तरीके से कलर आने में करीब दस से बारह मिनट लग जाते हैं। तो दस से बारह मिनट हो गए इसे फ्राई करते हुए और सारे gulab jamun अच्छे से फ्राई हो गए हैं। बहुत ही प्यारा कलर आया है, इसको भी हम निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए gulab jamun भी हम सेम तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। तो चाशनी हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई थी तो मैंने इसको दोबारा से गर्म कर दिया है। gulab jamun डालते टाइम चाशनी हमें थोड़ी सी गर्म चाहिए होती है तो मैंने इसको दोबारा से गर्म कर लिया है। सारा gulab jamun हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसके बाद हम इसको अच्छे से इस तरीके से डीप कर देंगे और इसको हमें आधा घंटे तक ऐसे ही चाशनी में छोड़ देना है। आधा घंटे में gulab jamun अच्छे से रसीले हो जाएंगे। तो आधा घंटे हो गए हैं gulab jamun को चाशनी में रखे हुए। आप देख सकते हैं gulab jamun ने सारे चाशनी को अच्छे से सूख लिया है और बिल्कुल जूसीले हो गए हैं। मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सारी चाशनी इसके अंदर भरी हुई है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट gulab jamun बनकर तैयार होते हैं। आप देख सकते हैं मैं इसको निचोड़ कर दिखा रही हूँ, ये देखिए। तो आप एक बार सेम स्टेप को फॉलो करते हुए ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी आपके घर में सबको पसंद आएगी। बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इसे ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी या वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में।